हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की worksheet number 27, जो कि 28 October 2021 की worksheet है और आज का विषय है बच्चों विज्ञान। और इस worksheet में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है प्रकाश। तो चलिए इस worksheet को शुरू करते हैं। आज हम समतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षणों के बारे में जानेंगे, यानी वो प्रतिबिंब जो एक समतल दर्पण के द्वारा बनाया जाता है उस प्रतिबिंब की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, क्या लक्षण होते हैं। ठीक है, तो टॉपिक है समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षण। तो पहला लक्षण है कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है जितनी दूरी पर वस्तु सामने रखी होती है। देखो, यानी ये है दर्पण और दर्पण से जितनी दूरी पर हम कोई वस्तु रख, रखेंगे उसका जो प्रतिबिंब है यानी उसका जो इमेज है वो दर्पण से उतनी ही दूर पीछे की साइड बनेगा। ठीक है, दूसरा इसका लक्षण है कि प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है, यानी कि जितने आकार का ये वस्तु है, वस्तु को बिंब भी कहते हैं। ठीक है, तो जिस आकार की ये वस्तु है उतने ही आकार का उसका प्रतिबिंब भी बनेगा, ना छोटा बनेगा ना बड़ा बनेगा। ठीक है, और सीधा बनेगा, उल्टा नहीं बनता है। प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है, अतः यह आभासी बनता है। यानी समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है आपको वो ध्यान रखना है कि वो आभासी होता है और इस प्रतिबिंब को पर्दे पर नहीं बनाया जा सकता है। पर्दे का मतलब ये होता है जैसे आप प्रोजेक्टर की हेल्प से किसी सरफेस पे उस पिक्चर को देख सकते हैं, फिल्म चला सकते हैं, पर ये वाली जो इमेज है, ये वाला जो प्रतिबिंब है उसको पर्दे पे आप नहीं बना पाएंगे। ठीक है, उसके बाद है कि समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां दिखाई देता है, जिसे पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। इसका मतलब है जो चीज़ आपके लेफ्ट में है वो राइट में नज़र आएगी और जो चीज़ राइट में है वो लेफ्ट में नज़र आ जाएगी। ठीक है, क्या आप समझ सकते हैं कि एम्बुलेंस शब्द को इस प्रकार क्यों लिखा जाता है? तो आपने देखा होगा कि एम्बुलेंस में आगे की साइड इस तरीके से एम्बुलेंस लिखा होता है उल्टी दिशा में। तो उसका रीज़न ये है कि अगर एम्बुलेंस के सामने कोई गाड़ी है तो अगर उस शीशे में ये इस एम्बुलेंस को पढ़ेंगे तो उस शीशे में इसका जो चित्र बनेगा वो सीधा बन जाएगा और इस तरीके से ये जो गाड़ी वाला है वो इसको सही तरीके से पढ़ पाएगा कि ये क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये तो हो गए इसके लक्षण। अब है परावर्तन के प्रकार। ठीक है, यानी प्रकाश के परावर्तन के कितने प्रकार होते हैं।
पिंकी की माँ बाजार से एक नई स्टील की प्लेट लेकर आई। पिंकी ने देखा कि नई प्लेट में उसका चेहरा साफ दिख रहा था। वह तुरंत रसोई में गई और पुरानी थाली में चेहरा देखने लगी। नई प्लेट में तो चेहरा स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा था, लेकिन पुरानी प्लेट में यह धुंधला था। अगले दिन स्कूल में उसने अपने शिक्षक से पूछा कि उसका चेहरा पुरानी प्लेट में धुंधला क्यों दिखाई दे रहा है। शिक्षक ने कहा, चलो इसे विभिन्न सतहों के साथ करके देखते हैं। दी गई तालिका में सतहों में अपनी छवि का निरीक्षण कर तालिका को पूरा करें। तो बच्चों एक चीज़ ध्यान रखना, हर वो सतह जो बिल्कुल प्लेन होती है और चिकनी होती है उसमें हमारा प्रतिबिंब दिखेगा धुंधला या पूरा साफ, लेकिन वो सतह जो कि थोड़ी सी खुरदरी है, जैसे दीवार होती है, कपड़े होते हैं, तो उन सतह पे प्रतिबिंब कभी भी नहीं बनता है। ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने एक टेबल दे रखी है और इस टेबल को हमें पूरा करना है। और करना क्या है कि यहाँ पे हमें अलग-अलग सतह दे रखी हैं और इसके बाद बता रखा है कि इस सतह पर प्रतिबिंब धुंधला बनेगा या साफ बनेगा। तो चलिए देखते हैं। पहला है नई स्टील की प्लेट, तो अभी हमने देखा कि इस पे प्रतिबिंब साफ बनेगा। ठीक है, उसके बाद है लकड़ी की टेबल। लकड़ी की टेबल को अगर उस पर प्लाई लगा के चिकना कर दिया है तो उस पर धुंधला धुंधला जो है वो तस्वीर बनेगी, वरना फिर नहीं दिखाई देगा। अगर लकड़ी की नॉर्मल टेबल है तो हम लिखेंगे कि नहीं दिखाई देगी। ठीक है, नहीं दिखा। उसके बाद है दर्पण यानी कि शीशा, इसमें बिल्कुल साफ दिखती है हमारी शक्ल। उसके बाद है पानी से भरी बाल्टी, तो अगर पानी से बाल्टी पूरी भरी हुई है और उसको आप हिला नहीं रहे हैं, पानी बिल्कुल शांत है, तो इसमें भी आपको अपनी इमेज साफ नज़र आएगी। ठीक है, उसके बाद है दीवार, दीवार में नहीं दिखेगी हमारी इमेज, नहीं दिखा। उसके बाद है चिकनी टाइल, चिकनी टाइल में हमारी दिखाई देगी प्रतिबिंब यानी हमारा चेहरा, जो भी चीज़ हम देखना चाहते हैं, पर वो धुंधला दिखेगा। ठीक है, कैसा दिखेगा? धुंधला। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने इस तालिका को पूरा कर लिया। चलो अब हम करेंगे कुछ प्रश्नों के उत्तर। तो पहले प्रश्न में हमसे पूछा हुआ है कि समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के कोई चार लक्षण लिखिए। तो हमने ऊपर पढ़ा ही है कि प्रतिबिंब के यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार लक्षण दे रखे हैं। यही चारों लक्षण आप अपने क्वेश्चन नंबर वन के आंसर में लिख देंगे। आंसर किसका है? क्वेश्चन नंबर वन का। ठीक है बच्चों, उसके बाद हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। और दूसरे प्रश्न में कहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के वो अक्षर लिखिए जिनके प्रतिबिंब बिल्कुल उन्हीं की तरह बनते हैं। तो अगर आप ए का बनाएं या फिर और किसका बनाएंगे, एच का, आई का, एम का, ओ का, फिर टी का, यू का, वी का, डब्ल्यू और एक्स, इन सबके जो प्रतिबिंब बनेंगे बिल्कुल ऐसे ही बनेंगे, वो उल्टे नहीं बनेंगे। ठीक है, क्योंकि इन पिक्चर को आगे से देखें या पीछे से देखें ये एक जैसे ही दिखते हैं। तो इस तरीके से पहला और दूसरा प्रश्न तो हमने हल कर लिया। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, और तीसरे प्रश्न में कह रखा है कि रिक्त स्थान भरिए। पहला है कि प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है वह डैश प्रतिबिंब कहलाता है। तो अभी हमने ऊपर पढ़ा कि ऐसा प्रतिबिंब आभासी प्रतिबिंब होता है। ठीक है, आभासी, देखो मैं दिखा भी देती हूँ आपको कहाँ पे लिखा हुआ है ये। आ, देखो ये रहा, आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे आभासी। तो ए पार्ट तो आपने सॉल्व कर लिया इसका। अब हम देखते हैं इसका बी पार्ट, और बी पार्ट में बी पार्ट में हमसे पूछा हुआ है कि समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब का बायां भाग, यहाँ पे लिख देंगे बायां भाग दिखाई देता है। यानी कि हमारी अगर हम मिरर के सामने खड़े हैं तो जो हमारा लेफ़्ट हिस्सा है वो मिरर में हमें राइट की तरफ नज़र आएगा, और जो हमारा राइट वाला हिस्सा है वो मिरर में लेफ़्ट की तरफ नज़र आता है। ठीक है बच्चों, उसके बाद चौथा प्रश्न है कि दीप्त वस्तु क्या होती है, दो उदाहरण दीजिए। चलिए इसका आंसर मैं लिखकर आपको दिखाती हूँ। तो बच्चों इस प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे, ऐसी वस्तुएं जो प्रकाश का उत्सर्जन करती हैं उन्हें दीप्त वस्तुएं कहते हैं। इनके उदाहरण हैं टॉर्च और सूरज। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet, एंड I hope आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। बेटा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.